प्रेग्नेंशी नमश्कार दोस्तों पूहलाइन वेट कर रहे हैए कि प्रेग्नेंसी उनको क gymn SPT हो जाय कि वी डियोको पूरी वॉच करईगा क्योंकि कुछ ऐसे symptoms होते हैं जो कि period miss होने से पहले आपको पता नहीं लगते कि ये pregnancy के ही symptom होते हैं और आप उन एक दो हफ्तों में कुछ ऐसी गलती कर जाते हो जिससे कि implantation की जो प्रकरिया है वो रुख जाती है तो कौन से ऐसे वो लक्षन है जिससे आप समझ सकते हो कि हाँ अंडा और स्पम का मिलन हो चुका है यानि कि अंडा फोड चुका है और स्पम से मिलकर वो फेटलाइज हो चुका है और गरब पे आकर बच्चा चिपक चुका है तो जब एक भून आके गरब की दिवासे चिपक जाता है तो कौन से ऐसे symptoms होते हैं जो कि आपको period miss होने के 3-4 दिन पहले नजर आएंगे अगर यह चीज़े नजर आती हैं तो आप समझ सकते हैं कि आप इस बार कंसीब करेंगी या फिर आपको period साएंगे तो नमबर बन अगर जब आपका अंडा निकल चुका है और वो फूड चुका है और स्पम आके मिल चुका है तो इंप्लांटेशन हो अगर आपकी प्रेंटेशन की प्रक्रिया है वो शुरू हो जाती है देखिए एक भून को बनने के लिए फेटिलाइज होगा तब भून बनेगा और तब गरब की दिवाल से आके भून चिपकेगा तो जैसे ही आप जब ओविलेशन टाइम पिरिट पर रिलेशन बनाते हो तो ज़्यादा चांसी होते हैं कि आपको जो गरबाश एकी दिवार पर भून आके चिपक सकता है और प्रेंटेशन टाइम पिरिट जिन महिलाओं को नहीं पता तो मैं बता दू अगर आपकी प्रेंटेंसी कंसीव काफी टाइम से नहीं हो रही है आप काफी टाइम से ट्र सरकल है पीरिट का या 20 दिन का है या 22 दिन का या 28 दिन का है जो भी पीरिट सरकल है पीरिट जैसे ही आपको आते हैं उसके चौदवे दिन के बाद ऑविलेशन टाइम पीरिट शुरू हो जाता है जिन महिलाओं की शौट तम की होती है पीरिट की सरकल उनका शौट तम का ऑ से 40 दिन का है तो उनका ovulation time period समझ नहीं आता तब भी पीरिट्स अगर आपके बहुत लंबे आते हैं मतलब बहुत देर के बाद आते हैं तो प्रेग्नेसी कंसीव होने में बहुत सारी पीरिट होता है आपको नहीं पता तो यह सबसे परफेक्ट टाइम में पीरिट्स के 14 दिन के बाद आप रिलेशन में रह सकते हैं उस टाइम पे ओवरी से एग निकलता है आप सबको पता है गराबाशाई किससे होता है जुड़ा ओवरी से उसके लेफ्ट साइड और राइट ओवरी से अगर निकलता है और उस टाइम पर स्पम का मिलन हो जाता नहीं कि डिलेशनंट बनाते हो चान्सी इंपे यह ब Finnish कुछ चान्सीड हो जाते है कि पार महिला के ओवरी से एग रिलीज होता है तो आपको समझ आए कि क्यों बोला जाता है विलीशन टाइम पर रिलेशन बनाने को अब आप कहरे हो कि मुझे ज्यादा तर मैं अब बनाती हूं और अब भी प्रेग्नेंसी कंसीव नहीं हो रही है तो कहीं नहीं रीजन है तो आपके जो हजबन का स्वाम है उसकी क्यालिटी कम है उसके सैल थोड़े से वीक है तो अगर वो ड्रिंक करते होंगे तब भी कुछ रीजन होते हैं या थाइरेड है तब भी रीजन होते कि आपको प्रेग्नेंसी नहीं कंसीव हो रही है क्योंकि बहुत सरी मिलाई कोशन करते हैं कि आप रिलेशन बना रही है तब भी आपको प्रेग्नेंसी नहीं हो रही है तो सबसे बड़ा रीजन है कि आपको अपना टमप्रेचर जैसे ही पीरेड्स आपके खतम हो उसके रोज आपने अपना टमप्रेचर बॉड़ी का नोट करना सुबा उड़ते उसके गंटे के चांसी नहीं होता है कि उस तैम पर रिलेशन बनाते हो तो चांसी तक बढ़ जाते हैं एक प्रेग्नेंसी को कंसीव करने के लिए तो आप अठी से समझ गए इस वीडियो से अपने टाइम पिरिट किया है उस टाइम पर रिलेशन मना ओगे तो चांसी ज़ादा होंगे आप आपको प्रेग्नेंसी को कंसीव करने में अब प्रेग्नेंसी कंसीव करना चाहरे हो रिलेशन बनाया अब आपने प्रेग्नेंसी कंसीव कर भी ली लेकिन पीरेट मिस होने से पहले आपको तो प्रेग्नेंसी मतलब बूंड आपका बनना शुरू हो रहा है लेकिन आप ट्र पहले, बन्तब चार सिंटम बढाती है, अगर उन में से कोई भी एक सिंटम मैच होता है, तो कोई भी आपने ट्रेवलिंग पर नहीं जाना, सर को वाश नहीं करना, जब तक पीरिट्स ना मिसो, तब तक सर को वाश ना करें, ट्रेवलिंग पर ना जाए, कोई गरं तैसिल की कुछ यसी कर देती हैं जिससे प्रेगनेंसी तो हो जाती है लेकिन वह फेल हो जाती है और आपको थकावट पीरड मिस होने के एक हफ़ते पहले बहुत थकावट हो रही है आप एक दम ठीक है बढ़ भी फिल कर रहे हो थक रहे हो काम करके ऐसा लगता है कि बौड़ी बहुत जादा वीक हो रही है तो यह भी एक लक्षन होता है कि आपने अप प्रेगनेंसी को कंसीड कर लिया है क्योंकि उस टाइप बलड जो होता है काफी तेजी से बच्चे तक यानि की गरबाशाय तक वह पहुंच रहा है जिस करके आपको थोड़ा सा वीकनेस फूल हो रही है पर भी मिस होने में चार दिन पड़े है पास दिन पड़े है तो कोई भी भारी काम नहीं करिएगा सरको वश नहीं करिएगा वेट करें कि पीरेट मिस हो जाए ठीक है नमबर दो यह सबसे मुखे लक्षन सभी महिलाओं में देखा गया जब पीरेट कंसी मितलब आप प्रे अधर काम होता है बलड को फिल्टर करना और जब आप फैटिलाइजेशन शुरू हो जाती है तो उस टाइम पे बहुत बढ़ जाता है वह बहुत तेजी से पहुंचाता है बूंड तक ब्लेसेंटा बनेगा बच्चा बनेगा तो इसके लिए बलड चाहिए होगा तो काफी मात्रा का में जो बॉड़ी काम होता है ब्लड को भून तक पहुचाने का होता है जिस करके आपको बार बर यूरीन आएगा और इस टाइम पर आपको भूग कम लगेगी आपको एसीडीटी पे टाइट ऐसा कुछ फील होगा क्योंकि जब प्रेगनेंसी कंसीव होने वाली होत जब आपको भूग कम लगेगी और पे टाइट टाइट लगेगा जैसे ऐसा कुछ फील होगा तो इस टाइम पर डाइजेशन सिस्टम स्लो हो जाता है इस करके चीजें होती और अगर ऐसा कुछ नजर आता है तो भी एलक्षन होता है कि आपने इस बर प्रेगनेंसी को 110 पर उलाइड चाहते है की प्रेगनेंसी कन्सीर हो उनकी और भी ज़्यादा जो कहते हैं तो बहुत ज़ादा होपो ति इस बर होगी पका इंप्लांटेशन अच्छ से हो जाए प्रेइनसी कन्सी बहुँ और पीरेट सनाए तो यह लेक्षन आपको देखने को मिलेगा आप जब हो रहा है घबराट हो जी है तो यह साइन लक्षन होते है यह एक बहुत सरी मईलाव में देखा गए फ्रेग्नेशी काई स्हीं रहे है कई मैईलावन को कई सी ही आ जाती है वंटिंग प्रेग्नेंसी का सिम्टम होता है और 80% महिलाओं में स्टार्टिंग में नजर आता है तो सबसे मोस्ट इपॉर्टेड इसके बाद आपको हलका सांकुचन फील होगा हलका साथ पेइन फील होगा अजया पहां पर आपके प्राइव्टम्स कड़ू तो आपके यूत्रइस का साइज बड़ा होता है और यूतरइस का साइज दिर दिर क्यों होगा हलका फुलका वो पेन कुछ समें होगा छीक हो जाएगा फिर होला ठीक हो जाएगा अगर अगर सा कोई पेन आपको नज़र आता है पी पीर wordt मिस होने से पहले तो यह बीए क چहो होग और उस ऐस बार आपने करने के चांसिस तो बहुत होते हैं बट कुछ ऐसी गलती करते हो जिससे की वह चीजे रुक जाती है और आपको पीरेट्स आ जाती है तो वह गलती बिल्कुल ना करें समय से पहले जब तक पीरेट्स नाए सरको वाश ना करें कहीं बहार ट्रैवलिंग पिना जाएं बहारी ए आज की वीडियो से समझ गए कि जब ओवरी सेंडन निकलता है और उस ताम पर समय से उसका मिलन हो जाता है तो कौन से संकेत होते हैं जो कि आपको पीरेट्स होने से पहले नजर आते हैं और आप समझ सकते हो किस वर आपने प्रेंडेंसी को पक्का कंसीव कर लिया है तो करेगा मिलती नए वीडियो में तपता चलें बबाइ